हेलो फ्रेंड, आप सभी को राधे राधे। Tanya Family Blog में आपका स्वागत है। आज आपको बहुत सिंपल तरीके से handbag बनाना बताऊंगी और एक ही पीस से मैं बनाना बताऊंगी आपको किस तरीके से बनेगा एक ही पीस से हमारा handbag. तो ये देखो मैंने पीस को रेडी कर लिया है। आपको पहले पूरा पीस दिखा देती हूँ। इसी पीस में से हमें साइड वगैरह निकालनी है और इसमें बीच में मैंने रबर सीट का यूज़ किया है। आप चाहो तो राइस बोरी का भी यूज कर सकते हो। और वीडियो को पूरा देखा करो आप, जब भी आपकी समझ में आएगा हमने किस तरीके से बनाया है। अब इसकी मैं पीस की आपको लंबाई और चौड़ाई बताऊंगी कितनी है। तो ये देखो पीस को मैंने रख लिया है अच्छे से। अब इसकी आपको लंबाई और चौड़ाई बताती हूँ। पहले मैं चौड़ाई नाप रही हूँ इसकी, तो चौड़ाई है इसकी उनतीस इंची की। अब मैं इसकी लंबाई नाप रही हूँ, तो लंबाई है इसकी साढ़े चौबीस इंची की। तो मैंने लंबाई कम रखी है, चौड़ाई ज़्यादा रखी है। तो ये देखो इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद हमें ये मैंने दो फोल्ड में कर लिया, इसको हमें करना है चार फोल्ड में। तो आपको देखो वो भी मैं चार फोल्ड में भी करके दिखा रही हूँ। तो ये कर लिया मैंने चार फोल्ड में। अब इस पर हम निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे जो बंद साइड से मैं निशान लगा रही हूँ, तो यहाँ पे लगाया है मैंने लंबाई का निशान चार इंची पे। अब इसी पे से चार इंची पे जो लगाया है ना, वहाँ से लगा रही हूँ छः इंची पे चौड़ाई का निशान। तो ये देखो मैंने छः इंची पे लगा लिया। इस निशान को हमें ऊपर तक सीधा कर लेना है। तो ये देखो मैंने सीधा कर लिया है निशान को। अब यहाँ पे ना ऊपर की साइड पे हमें गुलाई करनी है, तो डेढ़ इंची पे निशान लगा रही हूँ गुलाई का। तो ये देखो इस तरीके से हमें गुलाई की शेप देनी है इसमें। तो ये मैंने गुलाई का भी निशान लगा लिया है। अब इसकी हमें करनी है इस तरीके से कटिंग, जैसे मैंने निशान लगाए हैं वैसे ही। तो ये देखो कटिंग भी मैंने करी है। तो आपको देखो मैं बैग का जो पीस कटिंग किया उसको मैं खोल के दिखाती हूँ। इस तरीके से इसकी कटिंग हुई है। अब इसमें ना हम पहले पॉकेट डालेंगे तो उसका निशान लगाएंगे। तो तीन इंची पे निशान लगा रही हूँ मैं बीच में से। इस निशान को हमें सीधा लगा लेना है। तो निशान मैंने लगा लिया। अब इसकी हमें कटिंग करनी है। तो ये देखो कटिंग भी मैंने कर ली है। अब इसमें हम चैन अटैच करेंगे। तो इसी पीस के बराबर मैंने चैन ले ली है। चैन को मैंने उल्टा रखा है और यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे अब। तो सिलाई भी मैंने लगा ली है। अब यहाँ पे ना हमें टॉप सिलाई भी लगानी है। तो ये देखो इस तरीके से हम इस पर अब टॉप सिलाई लगा लेंगे। तो टॉप सिलाई भी मैंने लगा ली है। अब जो हमने छोटा वाला पीस कटिंग किया था इसको भी अटैच कर लेंगे।
तो ये देखो मैंने पीस भी अटैच कर लिया और इस पर टॉप सिलाई भी मैंने लगा ली है। अब चैन तो हमारी इसमें अटैच हो गई, अब इसमें रनर डाल लेंगे। तो रनर भी मैंने डाल लिया है। अब पीस को हमें उल्टा करना है पॉकेट बनाने के लिए। तो देखो मैंने ये कपड़ा ले लिया है पॉकेट को रेडी करने के लिए और इस तरीके से रख लेना है। और यहाँ पे हम चारों साइड से सिलाई लगा लेंगे और नीचे की साइड पे मैं कपड़े को फोल्ड करके लगाऊंगी क्योंकि इसमें किनारी नहीं है। अगर किनारी होती तो मैं यूं ही लगा देती। तो हमने कपड़ा अटैच कर लिया, जो एक्स्ट्रा था उसकी मैंने कटिंग कर ली है। अभी हमारी पॉकेट हो गई है रेडी। अब इसमें हमें क्या करना है, तनी अटैच करनी है। तो मैंने तनी भी बना ली थी। तो इसकी लंब चौड़ाई है एक इंची की। अब मैं आपको लंबाई बताती हूँ कितनी है। लंबाई है इसकी पच्चीस इंची की। तो ये देखो लंबाई और चौड़ाई तो मैंने आपको बता दी तनी की। अभी किस तरीके से हमें अटैच करनी है। तो हमने ये बैग वाले पीस को फोल्ड कर लिया है, अच्छे से फोल्ड कर लेना है और बीच में निशान लगा लेना है। तो बीच में मैंने निशान लगा लिया। अब बीच वाले निशान से हमें दूरी का निशान लगाना है तीन इंची पे। तो दोनों साइड पे मैंने तीन तीन इंची पे निशान लगा लिया है और इस तरीके से देखो हमें तनी को रख लेना है। तो तनी रख ली मैंने, अब यहाँ पे सिलाई भी लगा ली है। तो ये देखो दोनों साइड पे हमने तनी अटैच कर ली है। अब जो हमारी जो ऊपर वाली कटिंग निकली थी उसका हमें अब क्या करना है, इसी का यूज़ करेंगे इसी में भी। तो ये देखो इस तरीके से पहले मैं आपको दिखा देती हूँ इसकी कटिंग है, ये सीधा कर लेना है कटिंग करके। तो इनको मैं सीधा कर लेती हूँ चारों पट्टियों को। तो ये देखो पहले मैं इनको कटिंग कर ले रही हूँ। ये कटिंग मैंने कर ली, चार पीस हैं इसके। तो इनका हमें यूज़ किस तरीके से करना है, ये देखो यहाँ पे हमें इस तरीके से इसको जॉइंट कर लेना है। तो यहाँ पे पहले मैं दोनों को जॉइंट कर लूँगी। तो यहाँ मैंने सिलाई लगा ली और टॉप सिलाई भी इस पर लगा दी है। इस तरीके से इनको जॉइंट कर लेना है। और इनकी मैं आपको अब लंबाई और चौड़ाई बता देती हूँ कितनी है। तो यहाँ पे पहले मैं चौड़ाई नाप रही हूँ, साढ़े चार इंची की चौड़ाई है। अब इसकी मैं आपको लंबाई भी बता देती हूँ कितनी है, उन्नीस इंची की लंबाई है इसकी। और चौड़ाई ना जो हमने साइड कटिंग की है ना, उसमें बैग में जो बनी हुई है उसी के बराबर रखनी है। मेरी आधा इंची एक्स्ट्रा है तो उसकी मैं बाद में कटिंग कर दूंगी। तो ये देखो चैन को मैंने अच्छे से अटैच कर लिया इसमें और टॉप सिलाई भी मैंने लगा ली है। अब इसमें हमें रनर डाल लेने हैं। तो रनर भी मैंने डाल लिए हैं। अब ये हमें किस तरीके से रखना है, यहाँ पे देखो अभी मेरा अगर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होगा ना, ये ऊपर वाला पीस है उसकी मैं कटिंग कर दूंगी क्योंकि मैंने आधा इंची एक्स्ट्रा लिया था इस वजह से। अब इसको रख लेना है। दोनों साइड से हमने सिलाई लगा ली और टॉप सिलाई भी लगा ली। ऊपर वाले हिस्से, चैन वाले हिस्से को मैंने अटैच कर लिया। अब इसको हम किस तरीके से सिलेंगे, यहाँ पे देखो जो कॉर्नर है इसका, इस तरीके से पूरे पीस को हमें सिलना है और तनी को अंदर की साइड रखना है।
तो ये देखो, इस तरीके से मैं एक साइड से सिल के आपको दिखा दूँगी। तो ये देखो, एक साइड मैंने इसमें सिलाई लगा ली है, इस तरीके से सिला है मैंने। अब दूसरे वाले पीस को भी हमें इसी तरीके से सिल लेना है और बिल्कुल बराबर बैठा है मेरा, कहीं कम बढ़ती नहीं बैठा है। साइड जो हमने लगाई थी, इस तरीके से हमने सिलाई लगा ली। अब ये हमारा handbag रेडी हो गया है। अब मैं आपको ये सीधा करके दिखाती हूँ। तो ये देखो, मैंने सीधा कर लिया handbag, कितना अच्छा हमारा handbag बना है, आप देख सकते हो। तो ये देखो, मैंने कितने सिंपल तरीके से आपको handbag बनाना बता दिया। और देखो, पॉकेट भी है इसमें एक, और अंदर की साइड मैंने कुछ कपड़े रखे हैं इसमें। कमेंट करके बताना आपको ये handbag कैसा लगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you. आप सभी को राधे राधे।